पीएफ एग्ज़ाम के लिए हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्रोहों में से किसको बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में उल्लेख कर प्रसिद्ध किया? तो ये किया था ऑप्शन डी, संन्यासी विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, lectures from Colombo to Almora निम्नलिखित में से किस एक के अनुभवों पर आधारित है? Option D, Swami Vivekananda. Balwant Rai Mehta समिति का गठन किस वर्ष किया गया? ऑप्शन डी हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन। किस राज्य में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम लागू की गई और कब? ऑप्शन बी, राजस्थान में लागू की गई अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। भारत का सर्वप्रमुख रबड़ उत्पादक जो राज्य है वो कौन सा है? ऑप्शन बी हो जाएगा केरल। भारत में आम का सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है वो कौन सा है? Option A, Uttar Pradesh. Nanda Devi राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन डी हो जाएगा उत्तराखंड। मानस वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन बी हो जाएगा असम। नेपानगर में स्थित सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है। ऑप्शन डी हो जाएगा अखबारी कागज। नव नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? ऑप्शन सी, पाली अनुसंधान संस्थान। एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया? नूरजहां ने। अंकोर वाट जो है ये कहाँ पर अवस्थित है? अंकोर वाट अवस्थित है कंबोडिया में। अगला है बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो ये की थी एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने सोलह सौ छिहत्तर में की थी। The future of India नामक पुस्तक के लेखक हैं option B Bimal Jalan. Virus द्वारा पैदा किया जाने वाला रोग है। ऑप्शन सी हो जाएगा जुकाम।
डॉक्टर मनमोहन सिंह ने भारत की जिस एक नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया था उस नदी का नाम है ऑप्शन सी हो जाएगा गंगा नदी। दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र होता है उसके पैरों के आगे। सूखा बालू चमकीला क्यों दिखाई देता है जबकि गीला बालू द्युतिहीन होता है? ऑप्शन बी इसका कारण परावर्तन है। गैलेना एक खनिज है। ऑप्शन सी लेड का, पीबी का एक खनिज है। मैग्नेलियम एक मिश्र धातु है। ऑप्शन में ए एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम की, एल कामा एम जी की। आयरन को जस्तेदार बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए जिंक का, जेडन का प्रयोग किया जाता है। अमीबा का चलन अंग है। ऑप्शन ए पादाभ। भारत में कार्यरत कुल डाकघरों का कितना प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में कार्यरत है? ऑप्शन सी हो जाएगा 89 प्रतिशत। पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ऑप्शन डी ईद उल मिलादु मिलादुल नबी। वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं रहा है। ऑप्शन बी सांची का स्तूप। पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या हो जाएगी ऑप्शन सी अट्ठारह। सामान्य मानव में पाए जाने वाले गुणसूत्रों की संख्या है ऑप्शन बी फोर्टी सिक्स। रक्तदाब मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण को कहते हैं ऑप्शन सी स्फिग्मोमैनोमीटर। पद आरएच कारक का अर्थ है ऑप्शन ए रीसस कारक। क्या हो जाएगा? रीसस कारक। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? ऑप्शन बी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। भारतीय संसद द्वारा दल बदल विरोधी विधेयक किस वर्ष में पारित किया गया था? ऑप्शन डी हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी। निम्नांकित में से कौन सी गैस वायुमंडल का भाग नहीं है? ऑप्शन बी हो जाएगा क्लोरीन।
सेबी का पूरा रूप क्या है? सेबी का पूरा रूप हो जाएगा option D, Securities and Exchange Board of India. Pongal किस राज्य का चर्चित पर्व है? Option A, Tamil Nadu. Badrinath धाम किस देवता को समर्पित है? विष्णु। माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर है। जैन मंदिर। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों धर्मों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। कौशाम्बी। निम्नलिखित में से कौन भारतीय दर्शन की अपेक्षा पाश्चात्य दर्शन से अधिक कहीं अधिक प्रभावित थे? राजा राममोहन राय। चाय के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन बी दूसरा। आलू उत्पादन के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन सी पांचवा। उत्तर प्रदेश विधान परिषद में राज्यपाल कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? ऑप्शन डी अठारह। जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना किसने की थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर आयोग कब नियुक्त किया? ऑप्शन बी हो जाएगा 1917 में नियुक्त किया था। नवोदय विद्यालय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन बी, नवोदय विद्यालय बहुत ही लोकप्रिय शिक्षण संस्थान है, संस्थापन है जिसमें प्रतिवर्ष तीस हजार नए छात्रों को प्रवेश दिया जाता है। रुधिर वर्गों की खोज किसने की थी? Option B Landsteiner. निम्नलिखित में से कौन सा जानवर सारनाथ स्तंभ पर उत्कीर्ण नहीं है? हिरण। हर्ष द्वारा आयोजित कन्नौज सभा किसके सम्मान में की गई थी? When song. मानव द्वारा प्रयुक्त पहली धातु थी कॉपर। सातवाहन अपने सिक्के मुख्यतः किस धातु से बनाते थे? लेड। निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा मेघ कौन सा है? पच्छाब मेघ। अब हम लोग हिंदी के कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से कौन सा शब्द सही है? प्रादुर्भाव को ऑप्शन बी की तरह लिखते हैं, ना कि option A, option C, option D की तरह। भारत में हिंदी भाषी राज्य हैं। ऑप्शन सी पंद्रह। आली का पर्यायवाची है। ये सभी सखी, सहेली, भ्रमरी, भौरा भी होता है, भ्रमर भी होता है। आरंभ से अंत तक को क्या कहेंगे? आधोपांत कहेंगे।
जो मापा ना जा सकता हो उसको क्या कहेंगे? ऑप्शन डी अपरिमेय कहेंगे। क्या कहेंगे? अपरिमेय। परंपरागत उक्ति को कहते हैं। ऑप्शन ए अनुश्रुति कहते हैं। विलास में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन बी हो जाएगा आस प्रत्यय। बोली में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन ए ई प्रत्यय। अत्यंत का संधि विच्छेद है। ऑप्शन बी हो जाएगा अति धन अंत। जगदीश में कौन सी संधि है? ऑप्शन बी व्यंजन संधि। निरोग में कौन सी संधि है? ऑप्शन ए निरोग में संधि हो जाएगी विसर्ग संधि। कौन सी हो जाएगी? विसर्ग संधि। अक्षौहिणी का संधि विच्छेद होगा। ऑप्शन बी अक्ष धन ओहिनी। साहित्य लहरी किसकी रचना है? Option A Surdas. सूर सहार सॉरी सूर साहित्य किसकी आलोचनात्मक कृति है? ऑप्शन ए हजारी प्रसाद द्विवेदी। आकाशदीप किसकी रचना है? ऑप्शन बी हो जाएगा जयशंकर प्रसाद की। अंधायुग किस प्रकार की रचना है? ऑप्शन सी काव्य नाटक। कैसी है? काव्य नाटक। परमौषध का संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन सी परम धन औषध। सुरेंद्र में कौन सी संधि है? ऑप्शन बी गुण संधि। मनोज किसका पर्यायवाची शब्द है? ऑप्शन बी हो जाएगा कामदेव। श्रवण का सही संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन बी हो जाएगा श्रोधन अन। मनाधन बल की सही संधि हो जाएगी। ऑप्शन सी मनोबल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मनोबल। हसाना क्रिया क्या है? ऑप्शन बी हो जाएगा अकर्मक क्रिया हो जाएगी। हसाना कैसी क्रिया है? अकर्मक। प्रेम सागर किस प्रकार के समास का उदाहरण है? ऑप्शन बी तत्पुरुष समास का। यथाशक्ति में कौन सा समास है? यथाशक्ति में अव्ययीभाव समास। अवरोध शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा?
अनबरोध। अगला है जो आकाश में विचरण करता हो के लिए एक शब्द जो है वो क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा खेचर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? खेचर। परिदन छेद की संधि से निर्मित शब्द है। ऑप्शन सी हो जाएगा परिच्छेद। निम्न में से किस शब्द में अयादि संधि है? ऑप्शन सी नायक। नीता कपड़े धोती है, वाक्य में क्रिया कैसी है? ऑप्शन बी हो जाएगा सकर्मक क्रिया हो जाएगी, कर्म के साथ। दूध वाला रचना की दृष्टि है, रचना की दृष्टि से क्या है दूध वाला जो? ऑप्शन बी यौगिक। लाश किस भाषा का मूल शब्द है? ऑप्शन ए तुर्की भाषा का शब्द हो जाएगा। निम्न में से कौन देशज शब्द नहीं है? चरखा। बाकी के तीन है खिड़की, कलाई, तेंदुआ। निर्देश है प्रश्न संख्या तिरासी से चौरासी के लिए। निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें कोई एक विकल्प उक्त वाक्य का शुद्ध रूप है, उसका चयन करना है। यह पुस्तकें किसकी हैं, इसका शुद्ध रूप क्या होगा? ऑप्शन ए ये पुस्तकें किसकी हैं, बाकी के तीन आपके कट जाएंगे। इसके बाद वे वापस लौट आए, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा? ऑप्शन ए इसके बाद वे लौट आए, बाकी के तीन आपके गलत हो जाएंगे। गर्दन उठाना किस मुहावरे का अर्थ है? ऑप्शन सी प्रतिवाद करना। गर्दन उठाना मतलब प्रतिवाद करना। निम्नलिखित में कौन सा विपरीतार्थक शब्दों का युग्म सही नहीं है? ऑप्शन डी बाकी के तीन सही हैं, वीर का कायर, शीत का उष्ण, रत का विरत। निर उपसर्ग से बना शब्द है निर्भय। जिसकी परीक्षा हो रही हो के लिए एक शब्द है परीक्षार्थी। धर्म विमुख शब्द में प्रयुक्त समास है। ऑप्शन डी हो जाएगा अपादान तत्पुरुष। उदक किस शब्द का पर्यायवाची है? ऑप्शन ए हो जाएगा जल का। निम्न में से किस शब्द का बहुवचन इया प्रत्यय के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता? ऑप्शन डी हो जाएगा किताब। बाकी के तीन जो है बनाए जा सकते हैं, नदी, पहाड़ी, लड़की। निम्नलिखित में से किस शब्द में दीर्घ संधि नहीं है? इत्यादि। बाकी के तीन में कुशासन, कपीस और बरसात।
संज्ञा अथवा विशेषण से बनने वाली क्रिया कहलाती है नाम धातु क्रिया। यह आम मीठा है, इस वाक्य में मीठा कौन सा विशेषण है? ऑप्शन सी हो जाएगा विधेय विशेषण। वह अंगूर खा रहा है, इस वाक्य में अंगूर क्या है? ऑप्शन बी समूहवाचक संज्ञा। पुष्प तत्सम शब्द के लिए हिंदी में तद्भव शब्द क्या है? ऑप्शन सी पंखुड़ी। क्या हो जाएगा? पंखुड़ी। कबूतर किस भाषा का मूल शब्द है? ऑप्शन ए हो जाएगा फारसी भाषा का। फा का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन सी हो जाएगा ओष्ठ। भाषा का वह रूप जिसका प्रयोग सामान्य जनता अपने समूह या घरों में करती है उसे कहते हैं क्षेत्रीय बोली कहते हैं। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा अशुद्ध शब्द है? ऑप्शन है पुनर्विचार। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।